हलो गास ये इस्टोरी बेस्ट और बेस्ट है इसमें भी आपको चिरर क्यारक्टर में लेगे और पहले तो मैं आपको अच्छे सब इस्प्लेइन करना चाहूंगी कि ये इस्टोरी पॉकेट अफेम के स्टोरी है देखो कितने मिलियन लोगों ने देख लिया है एंड इस्ट इस्ट भाई है चोटा एंड उनका एक बड़ा भाई है पर उन्से वह उतनी ज़्यादा बंती नहीं हो फो हमारे हिरो की इतना बारे में जाना है तब चले चलो फ्ल रड़िव जाने थे हैं तो पुरा फुल रिवी जानते हैं या वह हमारे हीरो की फर्स्ट गर्रफर्ड रह चुकी है इस टैप की कनेक्शन है इस स्टोरी में आपको चिर्रान क्यरेक्टर मिलेगी मैं गारेटरी देती हूँ यहां तक तो जानी लिया अब इसी कारे वो थोड़ दूर रहते हैं अपने बड़ी भाई से अब चलो जाते हमारे हिर्वाइड की लाइफ पे और हिर्वाइड की हमारी लाइफ है वो एक टीचर है और सोचो क्या होगा एक बिजनसमेन और टीचर की लव स्टोरी एंड हमारे हिर्वाइड जो टीचर बनना चाहती अभी वो उनकी कॉलेज लाइफ से स्टार्ट करते हैं से घटब जो नहीं तरफिया서 धौने रहे हाँ दोनों से नोके जो किस लड़की को पसंद करती वह मिस्पर की अीडर मिलब की यार आड़ है इसलिए पसंद नहीं हemor form को हुआ मतलब सौते लिमा है मतलब उनके फैमिली में और भी भाई बहन है इस टाप की स्टोरी है और विलन का काम आप लोग तो जाते हैं सौतेली भाई बहन मतलब मदर करती है और उनकी बेटी इस टाप की स्टोरी है कहानी में बात है कि हमारे हिर्वेंड के जो भाई है वो उनके भाई नहीं म excellently बहने की मारे हिर्वेंड को जर्वत से जादा केर चिरुढ़ एंधांनों बात है अब चलो हमारे heaven की असली life में जाते है इतना तो आप लोगों ने जानलिया अब आगे क्या होगा मतलब इन क्या step से connection होगी हमारे hero के साथ ये आपको जाने को मिलेगा हम तो जानते हैं हमारे hero पोजी मतलब positive वाला इनसान है कि वो किसी और को किसी और के साथ होने नहीं मतलब जाने नहीं देंगे इस टेफ की बस्ट है एन इस टोरी बेस्ट और बेस्ट है इन आगे तक हमें हमारे हिवेन की मतलब अच्छी लाइब दिखाई जाएगी मुझे लग रहा है चलो जाते हैं असली उनकी लाइब में फिर बात याएब की इनकी आखे साधी भी होगी इनकी प्रैग्नेंट भी होती हमारी हिरवेन अब बात चलते हैं असली उनकी लाइब में बात यह कि हमारी जो हिरवेन की मतलब है वो एक पता नहीं किस्टैप की लेडी है जो मतलब हमां मतलब हो दो-दो बिजनसमेन के पीछे पड़ी मतलब यार आप लोग गलास समझोंगे पर मैं कहना चाहूंगे कि हमारी हिरोईन के जो मदर है वो मतलब क्या कहें मुझे समझ नहीं आ रहा मतलब वो पहले ही पसंद करती थी फ्रेजा के बड़े एक है बड़े तंद का या फ्रीम है उनके फादर को यह हमारे हिरों के दूर के बड़े मतलब जो भी रिष्तेधार है वो भी जो भी हो ब्यार हियरो के कह सकते हैं जो fire निकी फेमिली में था एक मेंबर जो बहुत समार्ट दिखता था एंड हमारे हिवैज की मदर भी बोध स्मार्ड देती थी तो Спटैप से कनेक्षन है अगे उन्हें लगता है कि हमारे हिवैज Le Overna मलब जब ट्रैंड हो जाता है तब नहीं पता चलता है कि सभी सभी एक सब्सक्राइब सब्सक्राइब प्रका उसमारी है भी मतलब क्या क्या ट्विश्टर नाएंगे यह जाने को मिलेगा एंड क्या यह कपाल एक सत रह पाएंगे मैं कहूं कि यार आप लोग बीच में दुखी वला सैड मोमेंट क्यों देखना आगे बढ़ा के देख लो मैं कहा रही हूं हंडेट परसंट गयाटी अच्छे स्टोरी है एंड हमारी हिवेंट का एक बीटा होता है मतलब बीटा एंड वह दोनों का फिर से कनेक्शन होता है एंड मतलब जब वो प्रेगनेंट है थी तब उन्हे कर साथ और फैर यह सब वल्ला बात उन्हें पता चल जाती है अन्द क्या होगा जब मतलब पने पता चलते हैं कि मैं सच में इनकी पेटी हूं जबकि इनके फादर को लग रहा था कि ये बेटी उसकी है यही वाली बात है ना तूने मतलब गन्हें अवान था आज रहता है म जो बाई ताप जो रहता है उनके सोतेले भाई जो असलिक नहीं है उनके भारे में भी हमारी हिर्वाईड को पता चल जाते हैं तो इसलिए वो उनसे तो दूरी मना लेती है आगे जब उन्हें कुछ राजी फैम्लियों के बारे में पता चलते है तो मतलब हमारे हिरो को पसंद तो करने लगी है तो उनसे माफी मागती है और हमारी हिरोईन को जब प्रेगनेट रहती तो वो अपने भाई जो छोटा भाई है उसके साथ उन्हें कहीं और भेज दी था है कुछ मतलब जब तक प्रेगनेट सी कंप्लीट न हो जाए तब तक वो इधर के गुंडे लोगों को समालते है विलन होगी कहानी में यह आपको जानने को मिलेगा एंड यह पूरा एक बीजनरस मैंने टीचर की लाइफ स्टोरी है अलग की स्टेप से लाइफ है इनकी कनेक्शन क्या है स्टोरी एंड फुल रिव्यू के लिए मेरे चैनल को सब्सक्काइब करें